इंतज़ार करने वाले समय को बार बार देखते हैं, जबकि समय इंतज़ार करने वालों की परवाह नहीं करती है। लेकिन एक ऐसी मोमेंट आती है जहां पर होती है इंतज़ार की घड़ी ख़त्म। तो बस स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोग के उर्दू फॉर बिगिनर यानी कि यू एफ बी का पार्ट थर्टीन है, जिसमें मैं आप लोग को पढ़ाने वाली हूँ तीन अक्षर से मिलकर बने ई मात्रा वाले उर्दू के शब्द, जो कि बहुत ज़्यादा आसान है, एकदम इजी है। इतना इजी वे में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप लोगों के माइंड में डायरेक्ट घुसेगा। हर चीज़ को समझना और सीखना ज़रूरी होता है, ना कि रटना। वीडियो अपलोड होने में थोड़ी लेट हो गई, आप लोग इतने लंबे दिनों तक इंतज़ार किए। चार पाँच दिन तक अगर वीडियो नहीं अपलोड हो पाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पर गैपिंग थी पंद्रह से बीस दिनों की, ठीक है। और आप लोग इतने लंबे दिनों तक इंतज़ार किए, बार बार कमेंट भी कर रहे थे कि यू एफ बी का थर्टीन लाइए, आखिर इतने दिनों तक क्या हो रहा है, ठीक है। और टेंथ क्लास वाले अलग ही कमेंट कर रहे थे, ट्वेल्थ क्लास वाले अलग ही। तो इंतज़ार करने के लिए मैं आप लोगों को दिल से शुक्रिया करती हूँ। देखिए, इतने लंबे दिनों तक वीडियो नहीं अपलोड हो पाया, इसका वजह ये है कि मैं लाइव की व्यवस्था कर रही थी आप लोगों के शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए और बेहतर से बेहतर कॉन्टेंट तैयार करने के लिए मुझे लाइव की व्यवस्था करनी थी। और इसीलिए मैं जिस स्टूडियो में वीडियो शूट करती थी, जहाँ पर मेरा सारा सिस्टम लगा हुआ था, वो सारे सिस्टम को मुझे हटाना पड़ा और स्टूडियो में लाइव की व्यवस्था करने के लिए स्टूडियो को री अपडेट करवाना पड़ा, ठीक। और अभी भी स्टूडियो में काम चल रहा है, अभी भी स्टूडियो पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं है। आप लोग जानते ही हैं लाइव की व्यवस्था करने में जितना भी सिस्टम लगता है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। तो अभी काम चल ही रहा है। ये बात तो तय है कि मैं बहुत जल्द लाइव आऊँगी। अब कब आऊँगी ये मैं नहीं बता सकती क्योंकि काम चल रहा है अभी भी स्टूडियो में, ठीक। और उसके बाद से जब मेरा स्टूडियो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा ना, तो मैं आप लोगों को ज़रूर अपना स्टूडियो दिखाऊँगी। पहले मैं कैसे वीडियो शूट करती थी, अभी मैं वीडियो कैसे शूट करती हूँ, ये सारा चीज़ मैं आप लोगों को दिखाऊँगी। फिलहाल अभी मैं आप लोगों को जिस तरह वीडियो अपलोड करके पढ़ा रही हूँ उसी तरह पढ़िए। आज से कोशिश की जाएगी कि रेगुलर वीडियो अपलोड हो और आप लोगों की रेगुलर पढ़ाई चलते रहे, ठीक है। तो फिर से नए उत्साह के साथ, नए मोटिवेशन के साथ जुड़ जाइए और चारों तरफ वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोगों को मालूम चल जाए कि मैं वापस आ गई हूँ, I am back with my new confidence, और आज से रेगुलर वीडियो अपलोड होगा, ठीक। तो चारों तरफ शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोगों को मालूम चल जाए और सभी लोग इस चैनल से फिर से जुड़ जाएँ और फिर से लगातार उनकी कंटिन्यूअस पढ़ाई चलती रहे, ठीक। और उसके बाद से जो लोग इस चैनल पर नए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देखे हैं, पहली बार आए हैं इस चैनल पर, वो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन यानी कि घंटी को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक। और लाइक वगैरह कर लीजिएगा, अभी मत कीजिए, अभी मैं जो कुछ भी समझाती हूँ वो समझिए। लास्ट में अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा और जो कुछ भी मैं समझाई वो समझ में आया तभी लाइक कीजिएगा, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए, मैं यहाँ पर तीन अक्षर से मिलकर बने ई मात्रा वाले शब्दों को लिख दी हूँ। शब्द को उर्दू में क्या कहते हैं मैं आप लोग को ऑलरेडी पहले ही बता चुकी हूँ। शब्द को उर्दू में कहते हैं लफ्ज़, ठीक है। तो तीन अक्षर से मिलकर बने लफ्ज़ों को लिख दी हूँ। यहाँ पर ढेर सारे लफ्ज़ हैं, कुछ ऐसे लफ्ज़ हैं जिनके दूसरे वाले यानी कि बीच बीच वाले अक्षर में ई की मात्रा है। कुछ ऐसे लफ्ज़ हैं जिनके पहले वाले अक्षर में ई की मात्रा है, कुछ ऐसे भी लफ्ज़ हैं जिनके पहले और लास्ट वाले दोनों अक्षर में ई की मात्रा है। मतलब सभी तरह के लफ्ज़ों को मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। तो जो सबसे पहला लफ्ज़ है वो है शरीफ़। तो शरीफ़ को उर्दू में हम लोग कैसे लिखेंगे, बात ये है ना। तो मैं आप लोग को हमेशा क्या बताई हूँ, लफ्ज़ का सबसे पहला अक्षर देखिए क्या है। शरीफ में सबसे पहला अक्षर क्या है, श है। और वो भी नहीं तो ये कौन सा वाला श है, तो तलाबे श है। तो सबसे पहले आप लोगों को ये सोचना है कि इस श को उर्दू में हम लोग क्या कहते हैं। तो इस श को उर्दू में हम लोग कहते हैं बड़ी शीन। तो यहाँ पर आप लोग फटाफट बड़ी शीन लिख दीजिए, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का बड़ी शीन से श, ठीक। उसके बाद से अगला अक्षर देखिए री है। री में आप लोगों को सबसे पहले ये सोचना है कि रॉ को उर्दू में क्या कहते हैं। जब ये सोच लेंगे तो उसको आसानी से री बना लेंगे। तो सबसे पहले आप लोग ये सोचिए कि रॉ को उर्दू में क्या कहते हैं। तो रॉ को उर्दू में रे कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट रे लिख दीजिए। रे से तो रा हो गया, बट इसको री यानी कि ई की मात्रा में बदलने के लिए क्या करते हैं जरा सोचिए। मैं ठीक इसके पहले वाले वीडियो में ही बताई हूँ। किसी भी अक्षर को उसको ई की मात्रा में बदलने के लिए यानी कि ई की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए उस अक्षर में छोटी ये जोड़ देते हैं। तो यहाँ पर भी रे से तो रा हो गया है, बट इस रा को री की मात्रा में बदलने के लिए हम इस रे में क्या करेंगे, छोटी ये जोड़ देंगे। तो यहाँ पर भी इस रे में क्या करेंगे, छोटी ये जोड़ देंगे। तो रे में ये जुड़कर ये क्या हो जाएगी, री हो जाएगी। शीन से तो शा हो गया, रे में ये जुड़कर री हो जाएगी। उसके बाद से अब लास्ट अक्षर क्या है, फ। फ को सोचिए क्या कहते हैं उर्दू में, फे कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट फे लिख दीजिए, फे से फ हो गया। अब इन सभी को जोड़ दीजिए, आसानी से आप लोग शरीफ लिख पाएंगे, ठीक है। अब देखिए जोड़िए, मैं आप लोग को हमेशा बताई हूँ कि शीन का ये फिफ्टी परसेंट यानी कि आधा भाग उठाया जाता है, बस इतना ही, फिफ्टी परसेंट भाग, ठीक। तो शीन का बस ये आधा भाग उठाइए, नोकीदार पार्ट शीन से ये हो गया आप लोगों का श। अब इसी में रे यानी कि र जोड़ दीजिए। तो ये जो रे है ले जाकर इसी शीन में ऐसे जोड़ दीजिए। तो देखिए शीन में रे जुड़कर तो शर हो गया ना, बट हमको क्या बनाना है, शरी बनाना है, तभी ना ले जाकर लास्ट में फ यानी कि फे जोड़ देंगे तो शरीफ लिखा जाएगा। तो ये तो शर हो गया है। इस र को री की मात्रा में बदलने के लिए इस ये को तो लेकर जाना पड़ेगा ना रे के पास। तो मैं आप लोग को बताई ये हूँ कि छोटी ये जब भी किसी दूसरे अक्षर में जुड़ती है तो वो अपना शक्ल चेंज कर लेती है, और ये छोटी ये अपना शक्ल चेंज करके ऐसा रूप ले लेती है, ऐसा ऐसा रूप धारण कर लेती है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ये छोटी ये जो है ऐसा रूप ले लेगी और ये के साथ जुड़ेगी। देखिए कैसे ये जो छोटी ये है अब ये अपना शक्ल चेंज करके ऐसा रूप ले ली, ठीक है। तो ये हो गया ये, और उसके बाद से लास्ट वाला ये जो फ है ना, फे, ये वाले फे को ले जाकर पूरा का पूरा इसी ये में जोड़ देना है ऐसे, ठीक है, तो ये हो गया आप लोग का फे से फ। अब फिर से देखिए, शीन से श और रे में ये जुड़कर री हो गया। भले ये दूसरे ये दोनों अलग अलग है लेकिन है तो दोनों एक साथ ना, तो इन दोनों को हम लोग एक साथ पढ़ेंगे। रे में ये जुड़कर री, शीन से श और रे में ये जुड़कर री, और ये हो गया आप लोगों का फे से फ, श री फ, शरीफ। देखिए कितना आसानी से लिखा गया। ठीक, आगे बढ़िए, धीरे धीरे आप लोग को प्रैक्टिस हो जाएगा। वकील, वकील है ये। सबसे पहला अक्षर क्या है? व। तो सोचिए व को उर्दू में क्या कहते हैं? व को उर्दू में वाव कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट वाव लिख दीजिए। ठीक, वाव से तो व हो गया, बट यहाँ पर की है। अगला अक्षर क्या है? की। कौन वाला क है? तो नीचे बिंदु वाला क है। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग को ये सोचना है कि नीचे बिंदु वाले क को उर्दू में हम लोग क्या कहते हैं। नॉर्मल जो क रहता है ये, उसको हम लोग काफ कहते हैं, ये वाला काफ। लेकिन जब नीचे बिंदु वाला क आ जाता है ना, ये नीचे बिंदु का बिंदु वाला क, तो इसको हम लोग कहते हैं काफ। ये होता है काफ और ये होता है काफ, दोनों में फ़र्क है। इसको पढ़ते हैं क और इसको पढ़ते हैं क। ठीक, इसको पढ़ते हैं काफ और इसको पढ़ते हैं काफ। ठीक है, तो कौन सा यहाँ पर क है? नीचे बिंदु वाला क है। तो आप लोग कौन सा काफ का यूज़ करेंगे? तो ये वाले काफ का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर ये वाला काफ ले जाकर रख दीजिए, तो ये हो गया काफ से क। ठीक, काफ से तो क हो गया, बट यहाँ पर की है, क्या है? की है। तो किसी भी अक्षर को ई की मात्रा में बदलने के लिए हम उसमें क्या करते हैं? छोटी ये जोड़ देते हैं। तो यहाँ पर काफ से तो क हो गया, अब इसको की की मात्रा में बदलने के लिए इसमें भी क्या करेंगे? छोटी ये जोड़ेंगे। तो इसी काफ में आप लोग छोटी ये जोड़ दीजिए। और उसके बाद में लास्ट वाला अक्षर क्या है? ल है। तो ल को उर्दू में लाम कहते हैं। यहाँ पर फटाफट लाम लिख दीजिए। अब देखिए इन सबको जोड़ दीजिए, आसानी से वकील लिखा जाएगा। वाव से वह होता है ना, वाव पूरा का पूरा लिख दीजिए, वाव से वह हो गया। अब देखिए काफ का मैं आप लोगों को बताई हूँ कि काफ का जो है ना सिर्फ ये फिफ्टी परसेंट, ये गोल वाला भाग होता है ना, ये उठाया जाता है आधा भाग, तो इतना सिर्फ उठा लीजिए। देखिए सिर्फ इतना ही भाग, आधा भाग उठाई हूँ मैं। तो ये देखिए काफ से क हो गया। अब मैं आप लोगों को अभी क्या बताई, छोटी ये जो होती है वो अपना शकल चेंज कर लेती है और ये वाला रूप धारण कर लेती है। तो यहाँ पर भी ये सेम वही करेगी। इस काफ में ये जोड़कर की बनाने के लिए ये जो ये है ये अपना शकल ऐसे चेंज कर लेगी। अब ये जो है काफ में ये वाला जाकर ये ऐसे जुड़ जाएगा। देखिए ये ऐसे, ये काफ से तो ये क हो गया, अब इसी में ये वाला ये जो है आकर ऐसे जुड़ गया, तो काफ में ये जुड़कर ये हो गया की। ठीक है, काफ से पहले क था, अब इसी में ये जुड़ गई, ये ये छोटी ये अपना शकल चेंज कर ऐसे जुड़ गई, तो काफ में ये जुड़कर की हो गया। अब उसके बाद से लास्ट में क्या है, ल, लाम ले जाकर इसी ये में जोड़ दीजिए, तो ये हो गया वाव से व, काफ में ये जुड़कर की और लाम से ला, वकीला, वकील। देखिए कितना आसानी से लिख दिए। ठीक, आगे बढ़िए गरीब। गरीब में सबसे पहला अक्षर क्या है, ग।
इस गा को उर्दू में कहते हैं गैन। देखिए नॉर्मल गा रहेगा ना इस तरह गा, तो गाफ कहेंगे, गाफ से गा। लेकिन यहाँ पर गाफ के नीचे क्या क्या है, बिंदु है, तो नीचे अगर बिंदु रहता है तो उसको गैन से गा कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर गैन लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए गैन से गा हो गया। उसके बाद से अगला अक्षर क्या है, री। तो सबसे पहले आप लोग को सोचना है कि रा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो रे कहते हैं। तो ये पर फटाफट रे से रा हो गया, बट री बनाने के लिए इसमें क्या करेंगे, छोटी ये जोड़ेंगे। तो फटाफट इसमें छोटी ये जोड़ दीजिए, रे में छोटी ये जोड़कर री हो जाएगी। उसके बाद से ब है लास्ट में, ब को उर्दू में बे कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट बे लिख दीजिए, ठीक है। बे से ब हो गया। अब सबको जोड़ दीजिए। गैन का मैं आप लोग को बता चुकी हूँ, सिर्फ ये आधा भाग उठाया जाता है, ठीक है। तो इतना भाग उठा लीजिए, ये हो गया आप लोगों का गैन से गा। उसके बाद से री जोड़ना है इन दोनों को, तो इसी गैन में ये रे ले जाकर जोड़ दीजिए। गैन में रे ले जाकर जोड़ दिए, गैन में रे जुड़कर घर हो गया। लेकिन यहाँ पर री है ना, गरी, इसको रे को री बनाना है हम लोगों को, ठीक है। तो अभी मैं आप लोग को क्या बताई, ये जो छोटी ये है अपना शकल चेंज करके ऐसे रूप ले लेगी, तो यहाँ पर भी यही करेगी। छोटी ये जो है ना अब ये ऐसे रूप ले ली, ये हो गया आप लोगों का छोटी ये। और इसी में ले जाकर ये जो पूरा का पूरा बे है ले जाकर ऐसे जोड़ देंगे, ये बे है पूरा का पूरा इसी ये में ले जाकर जोड़ देंगे, ठीक है। तो गैन से गा, रे में ये जुड़कर री और बे से बा, गरीब। देखिए कितना आसानी से लिखा गया। उसी तरह आप लोग खुद से ये सारा प्रैक्टिस कीजिए कि आप लोग खुद से कर पा रहे हैं कि नहीं। अगर मेरे बनाने से पहले आप लोग पहले खुद बना कर देखिए कॉपी पर कि आप लोग बना पा रहे हैं, फिर मिलाइए कि आपका सही, आप सही बनाए हैं कि नहीं, ठीक है। देखिए फ़कीर, फ़कीर में सबसे पहला अक्षर क्या है, फ़। फ़ को उर्दू में क्या कहते हैं, फे कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट फे लिख दीजिए। यहाँ पर की है और वो भी नहीं तो कौन सा का है, तो नीचे बिंदु वाला का है, ठीक। तो यहाँ पर कौन सा काफ का यूज़ करेंगे, तो ये वाले काफ का यूज़ करेंगे। ये हो गया आप लोगों का काफ से का, ठीक है। बट इसको की बनाना है तो की की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए इसमें क्या करेंगे, छोटी ये जोड़ेंगे। उसके बाद से रे, र से मतलब र को उर्दू में क्या कहते हैं, रे कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट रे लिख दीजिए। अब इन सबको जोड़ दीजिए। देखिए मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि फे का जो है ना ये फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है, तो फिफ्टी परसेंट पार्ट यहाँ पर उठा लीजिए। ये हो गया आप लोगों का फे से फ, यानी कि आधा भाग, ये गोल वाला भाग उठा दिए। उसके बाद से काफ ले लीजिए। काफ का मैं आप लोग को बता चुकी हूँ, इसका भी आधा भाग उठाया जाता है, गोल वाला भाग, तो इतना उठा दीजिए। देखिए फे से फ और काफ से का, अब इसमें ये जोड़ देना है, तभी ना काफ में ये जोड़ेंगे तो की होगा। तो ये जो ये है अपना शकल चेंज करके ऐसे आ जाएगी। तो देखिए ये हो गया छोटी ये, ये वाला ये है जो है शकल चेंज करके ऐसे हो गई, ठीक है। तो काफ में ये जोड़कर क्या हो गया, की, और उसके बाद से यहाँ पर र, यानी कि रे जो है इसी ये में आकर ऐसे जुड़ जाएगी। बस हो गया ख़त्म कहानी। फे से फा, काफ में ये जोड़कर की और रे से रा, फ़कीर। आगे बढ़िए, अगला शब्द है यकीन। यकीन में क के नीचे क्या रहेगा? बिंदु रहेगा, यकीन। ठीक, तो सबसे पहले देखिए पहला अक्षर है य। य को उर्दू में क्या कहते हैं? तो छोटी ये कहते हैं। ये यही वाला छोटी ये जो है ना यहाँ पर य का रोल निभाएगी। छोटी ये से य होता है, लेकिन यही ये अगर दूसरे अक्षर में जुड़ जाती है ना तो उसको ई की मात्रा में कन्वर्ट कर देती है। काफ में ये जुड़कर की हो जा रहा था, लेकिन से अगर अलग ये जो है छोटी ये अलग रहेगी तो वो य का रोल निभाती है। छोटी ये से क्या होता है? य होता है। ठीक, प्लस अब अगला अक्षर क्या है? की है। तो सबसे पहले सोचिए कि क को उर्दू में क्या कहते हैं? नीचे बिंदु वाला क है तो इसको काफ कहते हैं। तो ये हो गया आप लोग का काफ, काफ से का। ठीक, बस इसको की की मात्रा में बदलने के लिए छोटी ये लगा देंगे तो ये की हो जाएगा। उसके बाद से न है, न को उर्दू में क्या कहते हैं? तो नून कहते हैं। तो यहाँ पर नून लिख दीजिए। अब इन सबको जोड़ दीजिए। मैं आप लोग को बार बार बता रही हूँ कि छोटी ये जो है अपना शकल चेंज करके ऐसे रूप ले लेती है। तो यहाँ पर छोटी ये से य हो गया, छोटी ये से य, ठीक, ये अपना शकल चेंज करके ऐसे हो गई, य हो गया। उसके बाद से अगला क्या है? की है। तो काफ को जो है ना इतना काफ का आधा भाग इसी ये में ले जाकर जोड़ दीजिए। देखिए काफ से क हो गया, बट इसको की बनाना है तो फिर यहाँ पर ये जोड़ दीजिए। इसी काफ में क्या कीजिए, ये जोड़ दीजिए। तो काफ में ये जोड़कर की, और उसके बाद से नून है, इसी में ले जाकर लास्ट में नून पूरा का पूरा जोड़ दीजिए। तो या काफ में ये जोड़कर की और नून से ना, यकीन। देखिए कितना आसानी से लिखा गया। आगे बढ़िए, तारीख। तारीख में सबसे पहला अक्षर क्या है? ता। ता को उर्दू में क्या कहते हैं? सबसे पहले ये सोचिए, ता को उर्दू में ते कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट ते लिख दीजिए। ता बनाने के लिए क्या करते हैं? किसी भी अक्षर को आ की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, बता चुकी हूँ मैं आप लोगों को ऑलरेडी। तो उसमें क्या करते हैं? अलिफ जोड़ देते हैं। तो ता बनाने के लिए ते में अलिफ जोड़ दिए। उसके बाद से री है अगला अक्षर, तो रा को उर्दू में रे कहते हैं। तो यहाँ पर रे लिख दीजिए। री की मात्रा में बनाने के लिए उसमें ये जोड़ दीजिए, प्लस ख है, ख को उर्दू में खे कहते हैं। तो एक बार फटाफट खे लिख दीजिए। ये हो गया आप लोगों का खे से खा। अब इन सबको जोड़ दीजिए। ते का इतना ही पार्ट आधा भाग उठाया जाता है तो उठा लीजिए। ये हो गया आप लोगों का ते से ता। अब इसी ते में ये अलिफ जोड़ दीजिए तो ता हो जाएगा। लीजिए जोड़ दिए, ते में अलिफ जोड़कर क्या हो गया? ता। अब देखिए रे है तो रे लिख दीजिए पूरा का पूरा। ते में अलिफ जुड़कर ता और रे से ये तो तार हो गया, लेकिन तारीख बनाना है हम लोग का, यानी कि ये भी जोड़ना पड़ेगा। तो ये जो है ना यहाँ पर ऐसे आ जाएगी। देखिए ये हो गया आप लोगों का ये से य, ठीक है, ये ये आ गई यहाँ पर रे में ये जुड़कर री हो जाएगी। अब ये खे जो है ना, यही वाला खे पूरा का पूरा खे इसी ये में ऐसे आकर ऐसे जुड़ जाएगी। ठीक है, तो देखिए ते में अलिफ जुड़कर ता और रे में ये ये जो छोटी ये है शकल चेंज कर ऐसे हो गई, तो रे में ये जुड़कर री और उसके बाद से ये लास्ट में खे यानी कि ख जुड़ गया, तो खे से ख, ता री और ख, तारीख। देखिए उसके बाद से अगला अगला शब्द देखिए मनीर। मनीर में सबसे पहला अक्षर क्या है? माँ। माँ को उर्दू में मीम कहते हैं। फटाफट अब फटाफट बनाइए लो और फटाफट लिखिए भी, ठीक है।
तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं। उसके बाद से नी, नौ को उर्दू में क्या कहते हैं, नून कहते हैं। यहाँ पर नून लिख दीजिए। नी बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे, प्लस रे है, र है तो र को उर्दू में रे कहते हैं। ठीक, अब इन सबको जोड़ दीजिए। मीम का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है, ये बिंदु वाला, तो यहाँ पर देखिए मीम से माँ हो गया। उसके बाद से नी जोड़ना है, इन दोनों को जोड़ना है, तो नून का ये भी फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है। देखिए नून से ना हो गया ये, उसके बाद से इसी नून में ये जोड़ेंगे तभी ना नी होगा, तो इसी में क्या कर दीजिए, ये ये जोड़ दीजिए। देखिए ये नून से ना और इसी नून में ये ये जुड़ गई तो नी होगी, नी हो गया। और उसके बाद से रे, ये जो रा है ले जाकर लास्ट में जोड़ देना है। ठीक, तो ये जो रे है इसी ये में ले जाकर ऐसे जोड़ दिए, तो मीम से माँ, नू में ये जुड़कर नी और रे से रा, मनीर। ठीक, आगे बढ़िए, दीवार। दीवार में सबसे पहला अक्षर है दी। द को उर्दू में सबसे पहले सोचिए क्या कहते हैं, तो दाल कहते हैं, दाल लिख दीजिए। अब दाल से दा हो गया, दी की बनाने के लिए इसमें छोटी ये जोड़ेंगे, फिर प्लस वाह है, वाह को उर्दू में वाव कहते हैं, वाह बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस र है, र को उर्दू में रे कहते हैं। अब इन सबको जोड़ दीजिए। दाल लिखिए, दाल से तो दा हो गया, ठीक है, और उसके बाद से ये छोटी ये है, शकल चेंज कर लेगी, ऐसे हो जाएगी, तो दाल में ये जुड़कर दी हो गया ये। उसके बाद से ये जो वाव है इसी ये में आकर ऐसे जुड़ जाएगा, तो दी, दाल में ये जुड़कर दी हो गया, ये वाव से वाह हो गया, बट वाह करना है ना, ये अलिफ ले जाकर वाव में जोड़ देंगे, तो दी वाव में अलिफ जुड़कर वाह और लास्ट में रे ले जाकर चिपका दीजिए, तो दी वाह और र, दीवार। ठीक, दोनों अलग अलग है लेकिन दोनों एक साथ है। दाल में ये जुड़कर दी हो जाएगा, वाह में अलिफ जुड़कर वाह और रे से र, दीवार। ठीक, आगे बढ़िए, हिसाब। हिसाब में सबसे पहला अक्षर क्या है, ही। अब देखिए यहाँ पर दाल के तरफ ये इधर से ई था, यानी कि बड़ी वाली ई। देखिए छोटी वाली ये वाला ई होता है और बड़ी वाली ये ई होती है, ये छोटी ये बड़ी ई। ठीक है, और किसी भी अक्षर में अगर छोटी ई होती है, जैसे कि यहाँ पर ही है, छोटी वाली ई जो है ना इसकी मात्रा इधर से होती है, ठीक है, इधर से, और जो बड़ी वाली ई होती है इसका मात्रा इधर से होती है, ठीक है, इधर से ऐसे। तो यहाँ पर दी जो था ये बड़ी वाली ई था, ठीक है, बड़ी वाली ई के लिए दाल में ये जोड़ दे रहे थे, लेकिन यहाँ पर ही है, तो सबसे पहले हा को उर्दू में हे कहते हैं, तो यहाँ पर हे लिख दीजिए। लेकिन यहाँ पर कौन सा ई है, छोटी वाली, इधर वाली का कौन सा वाला ई, कौन सा वाली ई का मात्रा है, तो छोटी वाली ई का मात्रा है, यानी कि इधर से ई दिया गया है। देखिए ही में इधर से ई दिया गया है ना, छोटी वाली ई की मात्रा है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब किसी भी अक्षर को छोटी ई की मात्रा में कन्वर्ट किया जाता है ना, तो उसमें सिर्फ ज़ेर लगा दिया जाता है, नीचे ज़ेर लगा दिया जाता है। और अगर बड़ी ई की मात्रा में कन्वर्ट करना है तो उसमें छोटी ये जोड़ दिया जाता है, जो कि आप जोड़ते आ रहे हैं। इन सब में सब बड़ी ई था, सब इधर से था, सब यकीन में इधर से, सब में बड़ी ई की मात्रा थी, लेकिन यहाँ पर ही में जो है ना छोटी ई की मात्रा है। तो जब छोटी ई की मात्रा रहती है तो उसमें ज़ेर लगाते हैं। अब कैसे, ज़रा देखिए, हे से तो हा हो गया ये, एक मिनट, हाँ, हे से तो हा हो गया। अब इसको ही बनाने के लिए अब इसमें ये नहीं जोड़ेंगे क्योंकि ये छोटी वाली ई की मात्रा है, इधर से है, देख रहे हैं इधर से है। अगर ये इधर ही जो है इधर से रहती, इधर से ऐसे, अगर ही जो है इधर से रहती तब इस हे में ये जोड़ देते हैं, लेकिन यहाँ पर इधर से इधर से ई की मात्रा है, ठीक है। तो अब इसको ही बनाने के लिए ना हम उसमें ये ना जोड़कर हम ज़ेर जोड़ेंगे। इसी हे में क्या कर देंगे, नीचे ज़ेर जोड़ देंगे, तो हे में ज़ेर जुड़कर क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। इसमें ये नहीं जोड़ना होता है। अगर छोटी ई की मात्रा इधर से रहेगी तो उसमें ये नहीं जोड़ेंगे, उसमें ज़ेर जोड़ देंगे। ऐसे हे में ज़ेर जोड़ देंगे तो हो गया ही। अगर ई की बड़ी ई की मात्रा इधर से है ना, इधर से, तो आप छोटी ये जोड़ेंगे, जैसा कि इन सब में जोड़ रहे हैं छोटी ये, क्योंकि सब में इधर से बड़ी ई की मात्रा थी, बड़ी ई की मात्रा थी सब में, लेकिन यहाँ पर ही में छोटी ई की मात्रा है इधर से, ठीक। तो इसमें क्या जोड़ देंगे, ज़ेर जोड़ देंगे। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है, भूलना नहीं है, नहीं तो इसी से गलती हो जाता है, ठीक। तो हे में सिर्फ जेर जोड़कर क्या हो गया, ही। और उसके बाद से सा, तो सौ को उर्दू में सबसे पहले आप लोगों को सोचना है। तो सौ को उर्दू में देखिए यहाँ पर मैं नहीं ज़ेर लिखती हूँ, यहाँ पर ज़ेर लिख देती हूँ, ठीक है। प्लस सा है, सा को उर्दू में क्या कहते हैं, सौ, पहले सौ को उर्दू में सोचिए, सौ को उर्दू में सीन कहते हैं, छोटी सीन, तो यहाँ पर सीन लिख दीजिए। सा बनाने के लिए इसमें अलिफ जोड़ेंगे और ब है, ब को उर्दू में क्या कहते हैं, बे कहते हैं। अब यहाँ पर बे लिख दीजिए। अब धीरे धीरे आप लोगों का लेसन टफ हो रहा है, तो हर चीज़ समझना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है। तो अब देखिए हे में इस जे जोड़े, हे में ज़ेर जोड़ेंगे तो ही हो जाएगा। तो देखिए ये हे का आप जानते हैं फिफ्टी, यानी कि आधा भाग उठाया जाता है, तो हे का इतना ही पार्ट उठा लीजिए। ये हो गया आप लोगों का हे से ह। अब ये जो ज़ेर है यहाँ पर लगाया जाता है, हे में ज़ेर जोड़कर आप क्या कर दिए, ये ही हो गया, बस नीचे ज़ेर लगा दिए, इस तरह हो गया। ये किसी भी अक्षर, ज़ेर जो होता है ना किसी भी अक्षर के नीचे लगता है, तो हे में ज़ेर जुड़कर क्या हो गया, ही हो गया। और उसके बाद से आप लोगों को सीन लिखना है। देखिए सीन का ये नोकीला आधा भाग उठाया जाता है, तो ये देखिए ये हो गया आप लोगों का सीन से तीन ठो ये नुकीला भाग रहता है, एक दो तीन, तो एक दो तीन, देखिए तीन ठो नुकीला भाग हो गया। तो सीन से सा हो गया, बट सा बनाना है, तो सा बनाने के लिए इसी सीन में अलिफ जोड़ देंगे। तो देखिए हे के नीचे ज़ेर है तो ये हो गया ही, और सीन में अलिफ जोड़कर सा, और लास्ट में ब जो है ये बे ले जाकर सिर्फ चिपका देना है, तो बे से ब, ही सा और ब, हिसाब। देखिए कितना आसानी से लिखा गया। अब देखिए ये जो ज़ेर है ना, ये मान लिया जाता है कि नीचे ज़ेर है, ज़ेर नहीं दिया जाता है। आप कहीं भी उर्दू में देखेंगे तो ज़ेर ज़बर पेश नहीं दिया रहेगा, ऐसा मन में माना जाएगा कि हाँ इसके नीचे क्या है, ज़ेर है, ज़ेर ज़बर पेश नहीं दिखाया जाता है उर्दू में, ठीक। तो ये हो गया आप लोगों का हिसाब। ये जो ज़ेर लिखे थे उसको नहीं लिखना है, मिटा देना है, बस मन में मान लेना है कि नीचे क्या है, ज़ेर है, ठीक। आगे देखिए उसी तरह अगला शब्द है मिसाल। मिसाल में सबसे पहला अक्षर क्या है, मी। सबसे पहले सोचिए आप लोग मौ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो मौ को उर्दू में मीम कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट क्या कर दीजिए, मीम लिख दीजिए। मीम से तो माँ हो गया, मीम में क्या जोड़ देंगे, ज़ेर जोड़ देंगे तो मी हो जाएगा। उसके बाद से सा है, तो सा को उर्दू में क्या कहते हैं, सीन भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पर से का यूज़ होगा, क्या होगा, से का यूज़ होगा, ठीक। प्लस से से सा हो गया, सा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, ठीक। अब सबको जोड़ दीजिए। मीम का फिफ्टी परसेंट आधा भाग उठाया जाता है, तो इतना पार्ट उठा लीजिए। मीम से माँ हो गया। अब इसके नीचे ए, मतलब इसको मी बनाने के लिए, मीम से तो माँ हो गया, मी बनाने के लिए ज़ेर जोड़ेंगे ना ये, तो नीचे ज़ेर लगा दीजिए, ठीक। उसके बाद से सा है, सा लगाना है इसमें, तो से का ये फिफ्टी आधा भाग उठा लीजिए। ये देखिए, ये हो गया आप लोगों का से से सौ, ठीक। इस बस इतना फिफ्टी परसेंट यानी कि आधा भाग उठाकर इसी मीम में ले जाकर जोड़ दी, तो ये से से तो सा हो गया। बट इसको सा बनाना है तो इसी से में क्या करेंगे आप लोग, अलिफ जोड़ देंगे, तो से में अलिफ जुड़कर क्या हो गया, सा हो गया। अब लास्ट में लाम जो है यानी कि ला ले जाकर चिपका देना है, तो लाम से ला, तो मीम में ज़ेर जुड़कर मी और सीन में अलिफ जुड़कर सा और लाम से ला, मिसाल। बट मैं आप लोग को अभी क्या बताई कि उर्दू में ज़बर ज़ेर पेश नहीं दिखाया जाता है, तो यहाँ पर ये जो ज़ेर है ना मिटा देंगे, भले ही इसके नीचे ज़ेर है, बस मान लेंगे कि हम मीम के नीचे ज़ेर है, लेकिन दिखाना नहीं है ज़ेर, बस मिटा देना है। तो आप लोग ऐसे मन में मान लीजिए कि मीम में मीम में क्या है, मीम के नीचे ज़ेर है, तो मी सा और ला मिसाल। इसी तरह आप लोगों को मिसाल लिखाएगा, ठीक। आगे बढ़िए, निशान। निशान में सबसे पहला अक्षर क्या है, नी। नी में सबसे पहले आप लोग सोचना है कि नौ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो नौ को उर्दू में नून कहते हैं। अब ये देखिए, छोटी वाली ई की मात्रा है कि बड़ी वाली ई की मात्रा है, तो छोटी वाली ई की मात्रा है। जब छोटी वाली ई की मात्रा रहेगी तो उसके नीचे ज़ेर जोड़ेंगे, तो नून के नीचे ज़ेर जोड़ देंगे। प्लस शाह है, शाह, शाह को उर्दू तलाबी शाह है ना, तो शाह को उर्दू में बड़ी शीन कहते हैं, तो यहाँ पर शीन लिख दीजिए, बड़ी शीन। शाह बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस नून से ना। अब देखिए इन सबको जोड़ दीजिए, नून का आधा भाग उठा लीजिए इतना, देखिए नून से ना हो गया। नी बनाने के लिए नीचे क्या कर देंगे, जेर जोड़ देंगे, नून के नीचे जेर जोड़कर नी हो गया। अब उसके बाद से शीन, बड़ी शीन का सिर्फ ये आधा भाग नोकीला पार्ट उठा लीजिए, एक दो तीन, देखिए एक दो तीन, तीन ठो नोकीला भाग है, तो आप भी एक दो तीन, तीन ही ठो नोकीला भाग देना है और ऊपर तीन ठो बिंदु। तो देखिए शीन से शा हो गया, बट शाह बनाना है, अलिफ जोड़ना है, तो इसी शीन में क्या कर देंगे, अलिफ जोड़ देंगे। तो नून के नीचे ज़ेर जुड़कर नी, शीन में अलिफ जुड़कर शाह और नून से ना, तो नून ले जाकर लास्ट में चिपका दीजिए, तो निशान हो गया। बट आप लोगों को ये ज़ेर नहीं लिखना है, ज़ेर मिटा देना है, बस मान लेना है कि नून के नीचे क्या है, ज़ेर, दिखाना नहीं है। तो ये हो गया आप लोगों का निशान। आगे बढ़िए, गिनती। गिनती में सबसे पहला अक्षर क्या है, गी। गी सबसे पहले सोचिए गौ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो गौ को उर्दू में गाफ कहते हैं। कौन सी ई की मात्रा है, छोटी वाली ई की मात्रा है कि बड़ी वाली ई की मात्रा है, तो यहाँ पर छोटी वाली ई की मात्रा है, तो आप क्या करेंगे, ज़ेर जोड़ेंगे। प्लस ना है, ना को उर्दू में नून कहते हैं, ठीक, प्लस ती है, तो ता को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए, बट यहाँ पर ती है। तो अब देखिए यहाँ पर कौन सी ती है, बड़ी वाली ती है कि छोटी वाली, मतलब छोटी वाली ई है कि बड़ी वाली ई की मात्रा है। यहाँ पर तो घी में छोटी वाली ई की मात्रा थी तो छोट ज़ेर लगा दिए। यहाँ पर ती में क्या छोटी ई की मात्रा है? नहीं, यहाँ पर बड़ी वाली ई की मात्रा है, क्योंकि ये इधर से है। अगर इधर से रहता तो ये बड़ी ई, ये छोटी ई हो जाता, और अगर इधर से है तो ये बड़ी ई हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर ती में इधर से ई की मात्रा है, यानी कि ती में बड़ी ई की मात्रा है। तो आप ते में क्या जोड़ेंगे, छोटी ये जोड़ेंगे इसको ती बनाने के लिए। देखिए यहाँ पर फिर से देखिए, घी में छोटी ई की मात्रा थी तो इसीलिए गाफ में जे जोड़कर घी बना दिए, लेकिन ती में बड़ी ई की मात्रा थी इसीलिए ते में छोटी ये जोड़े और ती बना दिए। ठीक, अब इन सबको जोड़ दीजिए। गाफ का इतना ही पार्ट आधा भाग उठाया जाता है, तो गाफ का आधा भाग उठा लीजिए। गाफ से ग हो गया और नीचे क्या जोड़ देंगे, ज़ेर जोड़ देंगे। गाफ में ज़ेर जोड़ कर घी हो गया। उसके बाद से नून, नून का आधा भाग उठाया जाता है फिफ्टी परसेंट, तो देखिए नून का इतना भाग उठा दीजिए। नून से क्या हो गया, एक मिनट, ये गाफ हो गया आप लोगों का और ये हो गया आप लोगों का नून। ठीक है, नून से ना हो गया। उसके बाद से ते का आधा भाग उठा लीजिए, इसी में ते, ये हो गया आप लोगों का ते से ता। अब इसी ते में इसी ते में आप लोग ये छोटी ये जोड़कर ती बना दीजिए, तो ते में ये जोड़कर ती। देखिए गाफ के नीचे ज़ेर है तो गी, नून से ना, और ते में छोटी ये जोड़कर ती, तो गिनती। अब ये जो गिनती है, गाफ के नीचे जो ज़ेर है इसको मिटा देंगे, दिखाना नहीं है, ठीक, बस मन में मान लेना है। तो गिन और ती, गिनती। ठीक, आगे बढ़िए सबकी। सबकी में सबसे पहला अक्षर क्या है, सौ। सौ को उर्दू में सीन कहते हैं, सीन लिख दीजिए, प्लस ब है, ब को उर्दू में बे कहते हैं, बे लिख दीजिए। की है, क को उर्दू में काफ कहते हैं, काफ लिख दीजिए। और क्या बड़ी ई की मात्रा है, देखिए हाँ बड़ी ई की मात्रा है, तो इसमें क्या कर दीजिए, छोटी ये दे दीजिए। अगर छोटी ई की मात्रा रहती तो आप इसमें जेर जोड़ते हैं, जेर जोड़ देते हैं, लेकिन यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा है तो आप छोटी ये जोड़ें। ठीक है, अब सबको जोड़ दीजिए। सीन का आधा भाग उठा लीजिए, देखिए सीन से स हो गया। अब इसी में क्या कर दीजिए, बे जोड़ दीजिए, सब हो गया। उसके बाद से काफ का आधा भाग उठा लीजिए, इतना, काफ से क, और इसी में ये ये जो है काफ में ये जोड़कर की बना दीजिए, तो काफ में ये जुड़कर की, तो सीन में बे जुड़कर सब और काफ में ये जुड़कर की, सब की। आगे बढ़िए मानती। मानती में सबसे पहला अक्षर क्या है, माँ। माँ को उर्दू में क्या कहते हैं, मीम कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट मीम लिख दीजिए। ठीक है, प्लस मीम से तो माँ हो गया, माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस न है, न को उर्दू में नून कहते हैं, प्लस ती है, ता को उर्दू में ते कहते हैं, तो ते से तो ता हो गया, एक मिनट अच्छा से लिख दूँ, ते से ता हो गया। ती बनाने के लिए देखिए क्या ये बड़ी वाली ई की मात्रा है, तो जी बिल्कुल बड़ी वाली ई की मात्रा है, तो इसमें क्या जोड़ेंगे, ई मात्रा, ई बनाने के लिए तो इसमें छोटी ये जोड़ेंगे, तो छोटी ये जोड़ दिए। ठीक, अब इन सबको जोड़ दीजिए। मीम में अलिफ जोड़कर माँ सबसे पहले बनाइए, तो मीम हो गया ये, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, माँ हो गया। नून का आधा भाग ले लीजिए, इतना इतना भाग, नून से ना हो गया। फिर ते का आधा भाग ले लीजिए, ते से ता हो गया।
ठीक, नून से ना, और ये हो गया आप लोगों का ते से ता। उसके बाद इसी ते में ये जोड़कर ती बना दीजिए, तो ते में ये जोड़कर ती हो गया। मीम में अलिफ जोड़कर माँ, नून से नौ, ते में ये जोड़कर ती, मानती, मानती। आगे बढ़िए आरती। आरती में सबसे पहला अक्षर क्या है? आ। सबसे पहले सोचिए अ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो अलिफ कहते हैं। ये तो बहुत ज़्यादा आसान है। अ को उर्दू में अलिफ, बट इसको आ बनाने के लिए, अलिफ को आ बनाने के लिए क्या जोड़ते हैं अलिफ में, तो मध जोड़ते हैं। मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। इसमें मत एक और अलिफ जोड़ दीजिएगा। मीम को माँ बनाने के लिए मीम में अलिफ जोड़कर माँ बना दे रहे थे, अब अ को आ बनाने के लिए अलिफ में एक और अलिफ थोड़ा ना जोड़ेंगे। मैं आप लोग को बता चुकी हूँ अलिफ के ऊपर मध जोड़ते हैं। तो यहाँ पर अलिफ को आ बनाने के लिए अलिफ के ऊपर मध जोड़ा जाता है, प्लस र है, र को उर्दू में रे कहते हैं, तो यहाँ पर रे जोड़ दीजिए, प्लस ती है, तो को उर्दू में ते, और उसके बाद से ई की मात्रा में बड़ी वाली ई की मात्रा है तो छोटी ये जोड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद से अलिफ के ऊपर आ, अलिफ के ऊपर मद लगाकर आ बनाइए, अलिफ के ऊपर मद लगा दिए तो आ हो गया। उसके बाद से रे से र, तो ले रे ले जाकर चिपका दीजिए, आर हो गया। उसके बाद से ते का आधा भाग उठा लीजिए, इतना ते का आधा भाग उठा लिए, ते से ता हो गया, और इसी ते में छोटी ये जोड़ दीजिए, ते में ये जोड़ कर ती, तो आर अलिफ के ऊपर मत जुड़कर आ और रे से र, ते में ये जुड़कर ती, तो आरती। देखिए ये हो गया आप लोगों का आरती। आगे बढ़िए मीनार। इतने सारे शब्दों को हम लोग लिख लिए। अब इन सारे शब्दों को फटाफट करेंगे कि बहुत ज़्यादा समय भी हो गया है, वीडियो भी बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है, ठीक है। तो चलिए ये थोड़ा मिटक गया है, कोई दिक्कत नहीं है। मीनार, मीनार में सबसे पहला अक्षर मी है। मी है तो सबसे पहले सोचना है कि मौ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो मौ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो मीम लिख दीजिए। मीम से म हो गया, बट मी बनाने के लिए आप क्या करेंगे, देखेंगे सबसे पहले कि कौन सी ई की मात्रा है, छोटी वाली ई की मात्रा है कि बड़ी वाली ई की मात्रा है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इधर से ही है, यानी कि बड़ी वाली ई की मात्रा है। तो इसको बड़ी वाली ई की मात्रा में कन्वर्ट करने लिए करने के लिए क्या जोड़ेंगे, इसमें छोटी ये जोड़ेंगे। तो मीम में क्या कर दीजिए आप लोग, छोटी ये जोड़ दीजिए, तो मीम में ये जोड़कर मी हो जाएगा। उसके बाद से ना है तो ना को उर्दू में नून कहते हैं, नून लिख दीजिए, ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ दीजिए, और र है तो रे से र, ठीक। अब आगे बढ़िए, मीम में ये जोड़कर मी बनाइए। सबसे पहले आप लोग जानते हैं मीम का ये बिंदु वाला आधा भाग उठाया जाता है, तो ये देखिए मीम से माँ हो गया। उसके बाद से छोटी ये जोड़ेंगे तभी ना मी होगा, तो छोटी ये ले जाकर ऐसे जोड़ दीजिए, अपना शकल चेंज कर लेगी छोटी ये। मीम में ये जुड़कर क्या हो गया, मी हो गया। उसके बाद से नून का आधा भाग ले लीजिए, तो नून का ये आधा भाग ले लिए इतना, तो इतना ले लिए नून से ना। अब ना बनाना है तो नून में अलिफ जोड़ेंगे, तो नून में अलिफ जोड़ दीजिए, तो मीम में ये जुड़कर मी और नून में अलिफ जुड़कर ना, और लास्ट में रे ले जाकर चिपका दीजिए, तो रे से र।
तो देखिए कितना आसानी से लिखा गया, मी नारा मीनार। आगे बढ़िए, दिनार। दिनार भी लिखना बहुत ज़्यादा आसान है। दी है सबसे पहला अक्षर, तो द को उर्दू में दाल कहते हैं, तो दाल लिख दीजिए। प्लस कौन सा वाला ई की मात्रा है, तो बड़ी वाली ई की मात्रा है, तो आप इसमें क्या जोड़ेंगे, छोटी ये जोड़ेंगे। तो दाल में छोटी ये जोड़कर दी बना दीजिए। उसके बाद से ना है, तो ना को उर्दू में क्या कहते हैं, नून कहते हैं। ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। उसके बाद से र है, तो र को उर्दू में रे कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट रे जोड़ दीजिए। ठीक है, अब इन सबको जोड़िए। देखिए सबसे पहले आप लोग दाल में ये जोड़कर दी बनाइए, तो उसके लिए आप दाल का पूरा का पूरा दाल यहाँ पर लिख देंगे। दाल से द हो गया। उसके बाद से ये जो है दाल में ये जोड़ेंगे तभी तो दी होगा, तो ये जो है ये छोटी ये अपना शकल चेंज कर लेगी और ऐसे हो जाएगी। तो दाल में ये जुड़कर तो दी हो गया। उसके बाद से ना है, यानी कि नून में अलिफ जोड़ना है, ना बनाना है, तो नून का सबसे पहले आधा भाग ले लीजिए और इसी ये में जोड़ दीजिए। तो दाल में ये जुड़कर ये तो दी हो गया, इसका कहानी ख़त्म। अब ये नून से ना हो गया और इसी नून में अलिफ जोड़ देंगे तो ना हो जाएगा। तो नून में अलिफ जुड़कर यहाँ पर ना हो गया और उसके बाद में लास्ट में रे ले जाकर यानी कि रॉ ले जाकर चिपका देना है। तो दाल में ये जुड़कर दी, नून में अलिफ जुड़कर ना और रे से रॉ, तो दी नारा दिनार। देखिए कितना आसानी से। उसी तरह दिमाग लिखना है आप लोगों को। दिमाग कैसे लिखेंगे, सबसे पहला अक्षर क्या है, दी। तो द को उर्दू में क्या कहते हैं, दाल कहते हैं, तो दाल तो लिख दिए, बट यहाँ पर ई की मात्रा में बदलना है। तो सबसे पहले देखिए कि ये कौन सी ई की मात्रा है, क्या छोटी वाली ई की मात्रा है कि बड़ी वाली ई की मात्रा है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, क्या ये बड़ी वाली ई की मात्रा है? नहीं, ये छोटी वाली ई की मात्रा है। तो इसमें क्या करेंगे, क्या छोटी ये जोड़ेंगे? नहीं, यहाँ पर अगर छोटी ई की मात्रा है तो ज़ेर लगाएंगे। दाल के नीचे क्या लगाएंगे, ज़ेर लगाएंगे। तो यहाँ पर ज़ेर जोड़ेंगे। प्लस माँ है, माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट मीम लिख दीजिए। और माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ दीजिए। और ग है, ग वो भी नहीं तो कौन सा ग, नीचे बिंदु वाला ग, तो इस ग को उर्दू में क्या कहते हैं, गैन कहते हैं, तो यहाँ पर गैन लिख दीजिए। ठीक है, अब देखिए दाल में ज़ेर जोड़कर दी बनाइए सबसे पहले, तो दाल के नीचे ज़ेर जोड़ दिए, दी हो गया। और उसके बाद से मीम में अलिफ जोड़कर माँ बनाइए, तो देखिए ये मीम हो गया और इसी में अलिफ जोड़ दिए, माँ हो गया। और गैन ले जाकर चिपका दीजिए, तो गैन ले जाकर गैन से गा। तो दाल में ज़ेर जुड़कर दी, मीम में अलिफ जुड़कर माँ और गैन से गा, दिमाग। अब अब मैं आप लोगों को अभी क्या बताई कि ज़ेर नहीं लिखा जाता है, ज़ेर को हटा दिया जाता है, छुपा लिया जाता है, मिटा दिया जाता है, लेकिन मन में माना जाता है कि दाल के नीचे क्या है, ज़ेर है। तो देखिए दी माँ गा, दिमाग। ठीक, आगे बढ़िए, बीमार। बीमार भी उसी तरह लिखाएगा। देखिए सबसे पहला अक्षर क्या है, बी। ब को उर्दू में क्या कहते हैं, बे लिखते हैं।
ठीक है। बट यहाँ पर ई है तो देखिए कौन सा ई है, छोटी वाली ई है कि बड़ी वाली है? क्या ये बड़ी वाली ई है? तो हाँ बिल्कुल बड़ी वाली ई की मात्रा है इधर से। तो अब बड़ी वाली ई की मात्रा है तो इसमें क्या जोड़ेंगे, छोटी ये जोड़ेंगे, इसमें ज़ेर नहीं जोड़ेंगे क्योंकि इधर से ई छोटी वाली ई की मात्रा नहीं है, बड़ी वाली ई की मात्रा है, तो इसमें क्या जोड़ेंगे, छोटी ये जोड़ेंगे। तो छोटी ये जोड़ दीजिए, प्लस माँ है, माँ को उर्दू में मीम कहते हैं तो मीम लिख दीजिए, प्लस माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस र है, र को उर्दू में रे कहते हैं, ठीक। अब देखिए बे का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है यानी कि आधा भाग, तो ये देखिए बे से ब हो गया। बी बनाने के लिए इसमें ये जोड़ेंगे, है ना, बे से तो ब हो गया, बी बनाने के लिए क्या जोड़ेंगे, ये जोड़ेंगे, तो ये हो गया आप लोगों का ये, बे में ये जोड़कर बी हो गया। अब माँ बनाना है, माँ जोड़ना है इसमें, तो मीम का ये फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए यहाँ पर मीम का फिफ्टी परसेंट पार्ट जोड़ दी, बे में ये जोड़कर तो बी हो गया और इसी में क्या हो गया, मीम जुड़ गया, मीम से माँ, बट माँ लिखना है ना, मीम में अलिफ जोड़कर माँ बनाना है, तो मीम में अलिफ जोड़ दीजिए, तो मीम में अलिफ जोड़कर माँ और रे से र, बे में ये जुड़कर बी, मीम में अलिफ जुड़कर माँ और रे से रा, बीमार, ठीक। आगे बढ़िए धरती, धरती में सबसे पहला अक्षर क्या है, ध। ध को उर्दू में क्या कहते हैं और किस तरह लिखते हैं आप लोगों को मालूम होगा। तो देखिए जिस तरह डी से द और डी में एच जोड़कर डी एच से ध, इन the same way यहाँ पर भी दाल से द होता है और दाल में एच यानी कि हे जोड़कर ध हो जाता है, तो इस तरह लिखा जाता है ध, ठीक। तो ये हो गया आप लोगों का ध प्लस र है, र को उर्दू में क्या कहते हैं, रे कहते हैं, तो रे से र हो गया। और ती है तो ता को उर्दू में क्या कहते हैं, ते, ते कहते हैं, ते से तो ता हो गया, बट ती बनाना है तो कौन सी ई की मात्रा है, छोटी वाली है कि बड़ी वाली ई है, तो ये बड़ी वाली ई की मात्रा है, तो यहाँ पर छोटी ये जोड़ देंगे, ठीक। अब देखिए ध जिस तरह लिखा है उसी तरह लिख दीजिए, जिस तरह यहाँ पर लिखा है उसी तरह यहाँ पर भी ध हो गया। उसके बाद से इसी में रे जोड़ देना है यानी कि र जोड़ देना है, इसी हे में आप लोगों को रे जोड़ देना है, तो ध में र जोड़कर धर हो गया। अब इन दोनों को जोड़कर ती बना देना है, तो ते का फिफ्टी परसेंट पार्ट यानी कि आधा भाग उठा लीजिए, ये देखिए ते से ता हो गया और इसको ती बनाने के लिए छोटी ये जो है ना लास्ट में है तो पूरा का पूरा जोड़ देंगे, तो ते में ये जोड़कर ती, तो धर प्लस ती, लास्ट में छोटी ये है इसीलिए अपना शकल चेंज नहीं की, ठीक है। ते में ये जोड़कर ती, धरती। देखिए आगे बढ़िए मछली, मछली में सबसे पहला अक्षर क्या है, म। म को उर्दू में मीम कहते हैं, मीम लिख दीजिए। प्लस छः है, छः को उर्दू में क्या कहते हैं, इस तरह सी एच से च और सी एच में एक और एच जोड़ देते हैं यानी कि सी डबल एच से छ, इन the same way यहाँ पर भी चे से च होता है और चे में एक एच जोड़ देते हैं यानी कि चे में हे जुड़कर क्या हो जाता है, छ हो जाता है, तो इस तरह लिखा जाता है छ, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का छ। और ली है, ल को उर्दू में क्या कहते हैं, लाम कहते हैं, और ली कौन सी ई की मात्रा है, तो बड़ी वाली ई की मात्रा है, तो क्या जोड़ेंगे, ये जोड़ेंगे, छोटी ये, ठीक है। अब इन सबको जोड़िए, मीम का आधा भाग उठाइए इतना, मीम से तो म हो गया। अब छ इसी में जोड़िए, जिस तरह ये छ है ना बस उसी तरह जिस तरह ये लिखी हूँ वहाँ पर इसी मीम में ले जाकर ऐसे जोड़ देना है। देखिए जिस तरह है उसी तरह लाकर जोड़ देना है। ये मीम से म हो गया और इसी में ये छ जुड़ गया तो मछ हो गया। अब इन दोनों को जोड़कर ली बनाना है। लाम का ये आधा भाग उठाया जाता है तो इसी हे में ये लाम जोड़ देंगे तो मीम में छ जुड़कर मछ हो गया और लाम से ल, ये है लाम का इतना ही भाग उठाकर इसमें जोड़ दी हूँ, ला हो गया। अब इसी लाम में क्या जोड़ देंगे आप, छोटी ये जोड़ देंगे तो लाम में छोटी ये जोड़कर ली, तो मछ प्लस लाम में ये जुड़कर ली, मछली। देखिए इसी तरह मछली लिखा जाता है। ठीक, आगे बढ़िए कहानी। कहानी में सबसे पहला अक्षर क्या है, क। काफ से क लिख दीजिए, प्लस हा है, हा को उर्दू में छोटी हे कहते हैं तो हे लिख दीजिए। हा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। नी है, ना को उर्दू में नून कहते हैं, बड़ी वाली नी की मात्रा है तो छोटी वाली ये जोड़ेंगे। ठीक, आगे बढ़िए, काफ का आधा भाग उठाइए इतना, तो ये हो गया आप लोग का काफ से क। अब हे जो है अपना शकल चेंज कर कर ऐसे रूप ले लेती है, मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। तो यहाँ पर भी हे जो है ऐसे रूप ले लेगी, तो काफ से क और हे से ह, कह हो गया। लेकिन हमको क्या लिखना है, कहा लिखना है, तब ना नी होगा। तो इसी हे में आप क्या कर जोड़ेंगे, अलिफ जोड़ देंगे। इसी हे में आप अलिफ जोड़ देंगे तो काफ से क और हे में अलिफ जोड़कर हा। अब देखिए इन दोनों को जोड़कर नी बना दीजिए। नून का इतना ही पार्ट आधा भाग उठाया जाता है तो ये देखिए नून से ना और इसी में छोटी ये जोड़ दीजिए तो नून में नून में ये जोड़कर नी, कहानी, कहानी। आगे बढ़िए जवानी। जिस तरह कहानी लिखे थे उसी तरह इसको भी लिखेंगे। जौ को उर्दू में क्या कहते हैं, जिम कहते हैं, जिम लिख दीजिए। प्लस वाह है, वाह को उर्दू में वाव कहते हैं तो वाव से वाह हो गया, वाह बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए। प्लस नी है, नौ को उर्दू में नून कहते हैं, प्लस नी बनाने के लिए बड़ी वाली की मात्रा है तो छोटी ये जोड़ेंगे। ठीक है, अब देखिए जिम का आधा भाग उठा लीजिए इतना, तो जिम से ज हो गया। अब वाह है तो वाव इसी जिम में ले जाकर जोड़ दीजिए और उसके बाद से वाव में अलिफ जोड़ दीजिए। जिम से जाओ, वाव में अलिफ जोड़कर वाह, वाव में अलिफ जोड़कर वाह, उसके बाद से इन दोनों को जोड़ दीजिए नी। नून का आधा भाग उठा लीजिए, ये हो गया नून और इसी में छोटी ये जोड़ दीजिए तो नून में ये जोड़कर नी, जवानी, जवानी। ठीक, आगे बढ़िए नादानी। नादानी में सबसे पहला अक्षर क्या है, ना है। ना को उर्दू में नून कहते हैं, ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। दा है, दा को उर्दू में दाल कहते हैं और दा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। नी है, ना को उर्दू में नून कहते हैं और नी कौन सी ई की मात्रा है, तो बड़ी वाली ई की मात्रा है, तो इसमें क्या करेंगे, छोटी ये जोड़ेंगे। अब देखिए नून में अलिफ जोड़कर ना बनाइए, नून का इतना ही आधा भाग उठाइए, नून से ना हो गया, इसी में अलिफ जोड़ दिए, ना हो गया। उसके बाद से दाल में अलिफ जोड़कर दा बनाइए, दाल में अलिफ जोड़कर दा बना दिए। नून में अलिफ जोड़कर ना, दाल में अलिफ जोड़कर दा, ना दा। उसके बाद से इन दोनों को जोड़ दीजिए नी को, नून का इतना ही भाग आधा भाग उठा लीजिए, नून का आधा भाग हो गया और इसी में छोटी ये जोड़ दीजिए, नून में ये जुड़कर नी, नादानी, नादानी। देखिए कितना आसानी से लिखा जा रहा है। आगे बढ़िए मिनट। मिनट में सबसे पहला अक्षर क्या है, मी। माँ को उर्दू में क्या कहते हैं, मीम कहते हैं, मीम लिख दिए। उसके बाद से देखिए कौन से वाली ई की मात्रा है, छोटी वाली ई की मात्रा है कि बड़ी वाली ई की मात्रा है, तो छोटी वाली ई की मात्रा है, तो छोटी वाली ई की मात्रा है तो हम इसमें क्या जोड़ेंगे, ज़ेर जोड़ेंगे, तो इसी मीम में ज़ेर जोड़ देंगे, प्लस नौ है, नौ को उर्दू में नून कहते हैं, प्लस ट है, ट को उर्दू में टे कहते हैं। ठीक है, अब देखिए मीम का आधा भाग इतना उठा लीजिए और यहाँ पर ला लीजिए, मीम से माँ हो गया, इसके नीचे ज़ेर लगा दीजिए, मीम के नीचे ज़ेर जुड़कर मी हो गया। उसके बाद से नून का आधा भाग उठा लीजिए, नून से ये हो गया आप लोगों का नौ, मीम के नीचे जुड़ ज़ेर जुड़कर मी, नून से ना, और इसी में ये जो टे है ट, ये ले जाकर पूरा का पूरा जोड़ दीजिए। तो देखिए मीम के नीचे मी ज़ेर है तो मी, नून से ना और टे से टा, मिनट। देखिए कितना आसानी से मिनट लिखा दिया गया। अब क्या आप इसको ज़ेर को दिखाए रखना है? नहीं, इसको हटा देना है, छुपा लेना है। इस तरह भी आप लोग मिनट पढ़ सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़िए टीचर। टीचर में सबसे पहला अक्षर क्या है? टी। टी तो ट को उर्दू में क्या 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 कहते हैं? तो ट को उर्दू में टे कहते हैं, तो यहाँ पर टे लिख दिए। उसके बाद से टी है, कौन सा वाले ई की मात्रा है? तो बड़ी वाली ई की मात्रा है, इधर से है, तो इसमें क्या करेंगे? छोटी वाली ये जोड़ेंगे। उसके बाद से च है, च को उर्दू में चे कहते हैं, ठीक है, प्लस र है, र को उर्दू में रे कहते हैं। अब देखिए टे का आधा भाग उठा लीजिए, टे से हो गया आप लोगों का ट। उसके बाद से ये है, टे में ये जोड़कर टी बनाना है, तो ये जो है ना ये लीजिए, ये जुड़ गया, छोटी वाली ये शकल चेंज कर ली और टे में ये जुड़कर टी हो गया। उसके बाद से च है, च को क्या कर दीजिए, इसी में जोड़ दीजिए। देखिए ये जो च है इतना भाग इसी में ले जाकर ऐसे जोड़ दीजिए। देखिए टे में ये जुड़कर टी और ये जो चे है सिर्फ इसका ऊपर वाला आधा भाग यहाँ पर ले जाकर ऐसे हो गया, और ये जो तीन ठो नुक्ता है वही मैं यहाँ पर नुक्ता दे दी हूँ। तो टे में ये जुड़कर टी और ये हो गया आप लोगों का च, और इसी में रे आप लोगों को जोड़ देना है ऐसे, तो टी च और र, टीचर। अब इसको अगर अच्छा से मैं लिखूँ तो पता है कैसे लिखाएगा, ऐसे। देखिए ये टी, यहाँ पर दो ठो नुक्ता दे दे रही हूँ और ये हो गया आप लोगों का चर। टे में ये जुड़कर देखिए ये है आप लोगों का टे, ये हो गया आप लोगों का ये, तो टे में ये जुड़कर टी और चे से च और इसी चे में रे जुड़ गया है तो चर, तो टीचर। ठीक, आगे बढ़िए खरीद। खरीद में सबसे पहला अक्षर क्या है? ख। ख को उर्दू में खे कहते हैं, तो खे से ख हो गया। री है, र को उर्दू में क्या कहते हैं? रे कहते हैं। क्या बड़ी वाली ई की मात्रा है कि छोटी वाली ई की मात्रा है? तो यहाँ पर छोटी वाली, बड़ी वाली ई की मात्रा है, क्योंकि इधर से है ना, तो जब बड़ी वाली ई की मात्रा है तो इसमें रे में क्या जोड़ेंगे? छोटी ये जोड़ेंगे तो री हो जाएगा। उसके बाद से द है, द को उर्दू में दाल कहते हैं। अब इन सबको जोड़ दीजिए। ख यानी कि खे का आधा भाग उठा दिया जाता है, तो ये लीजिए खे से ख हो गया। उसके बाद से ये जो रे है ना, इसी खे में ले जाकर ऐसे जोड़ देंगे, तो खे में रे जोड़कर ये तो खर हो गया। हम लोग को खरी बनाना है ना, यानी कि इस रे में ये जोड़ना पड़ेगा, तो ये जो रे है, ये जो छोटी ये है, ये इसी ये में आकर, इसी रे में आकर ऐसे जुड़ जाएगी। तो रे में ये जुड़कर री हो गया, खे से ख, रे में ये जुड़कर री, और दाल से इसी इसी ये में ऐसे दाल जोड़ देना है। देखिए ये जो दाल है यहाँ पर आकर ऐसे जुड़ गया, तो ख, रे में ये जुड़कर री और दाल से द, खरीद। देखिए कितना आसानी से लिखा गया। आगे बढ़िए तारीफ़। तारीफ़ में सबसे पहला अक्षर क्या है? ता है। ता को उर्दू में क्या कहते हैं?
ते कहते हैं, ते लिख दीजिए। ता बनाने के लिए यहाँ पर अलिफ जोड़ेंगे, तो जी बिल्कुल अलिफ जोड़ेंगे। आप लोगों के हिसाब से यहाँ पर अलिफ जोड़ा जाएगा, लेकिन उर्दू के हिसाब से ना यहाँ पर तारीफ़ लिखने के लिए ते में अलिफ ना जोड़कर ते में एन जोड़ा जाता है। क्या जोड़ा जाता है? एन जोड़ा जाता है। ते में एन जोड़कर ता। यहाँ पर तारीफ़ उर्दू में होता है, हिंदी में होता है तारीफ़, लेकिन उर्दू में होता है तारीफ़, तारीफ़, ठीक। इसीलिए ते में क्या जोड़ा जाता है? एन जोड़ा जाता है। यहाँ पर आप अलिफ जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब आप हिंदी में लिख रहे हैं तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर उर्दू में अगर लिखना है सही शुद्ध रूप से तो ते में एन जोड़ा जाता है, तारीफ़, ठीक है। ते में एन जोड़कर ता हो गया। उसके बाद से री, र बनाने के लिए, र को उर्दू में क्या कहते हैं? रे कहते हैं। और री बनाने के लिए इसमें बड़ी वाली ई की मात्रा है ना, तो छोटी ये जोड़ देंगे। और उसके बाद से प्लस में लास्ट वाला अक्षर क्या है? फ। फ को उर्दू में फे कहते हैं, तो यहाँ पर फे लिख दीजिए। तो देखिए ते में पहले एन जोड़कर ता बनाइए। तो देखिए ते का आधा भाग उठा लिए ये, ठीक है, ते का आधा भाग उठा लिए, ते से ता हो गया। अब इसमें एन जोड़कर ता बनाइए, तो ये जो एन है ना यहाँ पर अपना शकल चेंज कर लेगा और यहाँ पर ऐसे बन जाएगा। देखिए कैसे मैं यहाँ पर बता दे रही हूँ। ते से ता हो गया, यही वाला एन जो है ना अपना शकल चेंज करके ऐसे बना लेगा, बस ये ऐसे जैसे ये बनाते हैं ना डिजाइन, देखिए इस तरह बनाते हैं, इसी तरह बनेगा यहाँ पर भी। ते में यहाँ पर एन जुड़कर ऐसे हो जाएगा। तो ते में एन जुड़कर ता और उसके बाद से री र है ना, रे ले जाकर इसी एन में जोड़ देना है। तो ते में एन जुड़कर ता और रे से र, और इसको री बनाना है, यानी कि छोटी ये जो है ना इसी रे के पास आकर जुड़ जाएगी। तो रे में ये जुड़कर री और लास्ट में फे ले जाकर जोड़ देना है, फे से फ। ते में एन जुड़कर ता, रे में ये जुड़कर री और फे से फ, तारीफ, ठीक। अब ज़रा इसको मैं अच्छा से लिख दूँ, देखिए इसको अच्छा से कैसे लिखा जाएगा, सब एक साथ लिखूंगी तो कितना अच्छा दिखेगा। देखिए ते में एन जुड़कर ता, रे से र, और रे में ये जुड़कर और फे जुड़कर, देखिए रे में ये जुड़कर री और फे से फ। तो ये हो गया आप लोगों का तारीफ। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ये, ठीक। आगे बढ़िए, फरीदा। फरीदा में सबसे पहला अक्षर क्या है? फ। फ को उर्दू में क्या कहते हैं? फे कहते हैं। तो यहाँ पर लिख दीजिए फे। फे से तो फ हो गया, बट री है, र को उर्दू में क्या कहते हैं? रे कहते हैं, तो रे लिख दीजिए। कौन से वाले री है? बड़ी वाली ई की मात्रा है कि छोटी वाली ई की मात्रा है? तो बड़ी वाली ई की मात्रा है तो छोटी ये लगाएंगे रे में, तो रे में छोटी ये लगाकर री बना दिए। दा है तो दा को उर्दू में दाल कहते हैं, प्लस आ, दा बनाने के लिए आ, आ की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए दाल में अलिफ जोड़ेंगे, ठीक है। अब इन सब को जोड़ दीजिए। फे से फा हो गया, तो फे का आधा भाग, इतना गोल वाला भाग उठा लीजिए। ये देखिए फे से तो फा हो गया। अब इसी फे में आप लोग रे जोड़ दीजिए। फे में र जुड़कर फर हो गया, लेकिन फरी हम लोगों को करना है, यानी कि ये जोड़ना है। तो ये देखिए ये से रे में ये जुड़कर री हो गया और इसी में दाल जोड़ दीजिए, दाल रे ये में यहीं पर दाल जोड़ दीजिए और दाल में दा है ना तो लास्ट में अलिफ जोड़ दीजिए। तो फे से फ, रे में ये जुड़कर री और दाल में अलिफ जुड़कर दा, फ री दा, फरीदा। ठीक, आगे बढ़िए करीम। करीम में सबसे पहला अक्षर क्या है? क है। क को उर्दू में काफ कहते हैं तो काफ लिख दीजिए, प्लस री है, रा को उर्दू में रे कहते हैं। देखिए कौन सा वाले ई की मात्रा है, तो बड़ी वाली ई की मात्रा है, तो आप छोटी ये जोड़ेंगे। प्लस म है, म को उर्दू में मीम कहते हैं तो ये लिख दीजिए। अब सबको जोड़ दीजिए, काफ का आधा भाग उठा लीजिए इतना, तो काफ से क हो गया। अब इसी काफ में आप लोग क्या करेंगे, ये जो रे है जोड़ देंगे, काफ में रे जोड़कर कर हो गया, लेकिन हमको क्या बनाना है, करी बनाना है, तब ना मीम जोड़ेंगे। तो री बनाने के लिए ये छोटी ये तो लगाना पड़ेगा रे में, तो ये हो गया आप लोगों का छोटी ये, तो रे में छोटी ये जुड़कर री हो गया। उसके बाद से ये जो मीम है ना पूरा का पूरा यहाँ पर लाकर ऐसे मीम जोड़ देंगे। तो काफ से क, रे में ये जुड़कर री और मीम से म, करीम। देखिए इतना आसानी से आप लिख लिए। थोड़ा सा सेंस का यूज़ करना है आप लोगों को और आप आसानी से लिख पाएंगे। तो इतने सारे तीन अक्षर से मिलकर बने ई मात्रा वाले शब्दों को हम लोग लिखना और पढ़ना सीखे, आसानी से सीख पाए। जो भी बातें मैं आप लोगों को समझाई, जैसे कि ई मात्रा अगर छोटी वाली ई है तो उसमें ज़ेर लगाएंगे, बड़ी वाली ई है तो उसमें छोटी ये जोड़ेंगे। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखना है और ख़ुद से आप लोगों को तीन अक्षर से मिलकर बने ई मात्रा वाले शब्द को पहले कॉपी पर लिखना है हिंदी में, फिर उसके बाद से जो भी मैं बातें बताई उसको ध्यान में रखते हुए उसको उर्दू में कन्वर्ट करना है, उर्दू में ट्रांसलेट करना है। आप आसानी से कर पाएंगे। बस आप लोग का धीरे धीरे लेसन टफ होते जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग पीछे हट जाएंगे तो फिर आप लोग उर्दू सीखेंगे कैसे। ठीक, परेशानियों को देखकर पीछे नहीं हटना चाहिए, उसके उसे डट कर सामना करना चाहिए। ठीक, तो ये सबसे बड़ी बात है। आप लोगों को और भी ज़्यादा कंसंट्रेशन के साथ पढ़ाई करना होगा क्योंकि लेसन धीरे धीरे टफ होते जा रहा है। अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं आप लोगों को चार अक्षर से मिलकर बने ई मात्रा वाले शब्द को बताऊँगी उर्दू में पढ़ना लिखना। तो पूरे फोकस के साथ, कंसंट्रेशन के साथ तैयार रहिएगा पढ़ने के लिए उसको भी। और अभी तक मैं जो कुछ भी बता दी हूँ उसको प्रैक्टिस कीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों को बोल बताई भी हूँ कि प्रैक्टिस मैटर्स मच। प्रैक्टिस जो होता है वो मायने रखता है। जितना ही ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही जल्दी आप लोग उर्दू को सीखेंगे। ठीक है, तो ये थी बात। तो कोई भी कंफ्यूजन हो इससे रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और उसके बाद से अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो चारों तरफ शेयर कर लीजिए, सब्सक्राइब वगैरह कर लीजिएगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।